हेलो प्यारे बच्चों, हिंदी मीडियम के number one channel SHUBHAM CLASSES पे आप सभी का मैं पुनः स्वागत करता हूँ। मैं सुधीर सर, आप सभी क्लास टेंथ में मैथमेटिक्स में आर्यभट्ट सीरीज आज जो कि पार्ट सेवन है और आज सेट नंबर फोर का जो दो नंबर वाले बाकी शेष क्वेश्चन थे, कल हमने एक नंबर के क्वेश्चन डिस्कस किया था। आज आर्यभट्ट सीरीज का अभी जो है आखिरी लेक्चर होगा, उसके बाद हम Syllabus को कवर करेंगे, यानी कि कल से हमारा Syllabus चलेगा। तो थोड़ा सा एक देखिए, इस सीरीज को करने से फ़ायदा ये हुआ कि एक नंबर दो नंबर वाले क्वेश्चन का आइडिया लग गया, ठीक है। जैसे हमारा Syllabus खत्म होगा, ध्यान दीजिएगा, अगला जो हमारा प्लानिंग है, हर समय आपको एक योजना के अंतर्गत चलना है। अगला हमारा जो जैसे Syllabus खत्म होगा उसमें हमारी प्लानिंग होगी कि जो चार नंबर वाले क्वेश्चन है, आठ क्वेश्चन आते हैं यानी कि बत्तीस, और छः नंबर वाले क्वेश्चन जो आपको दो आते हैं, छः दूना के बारह यानी कि चौवालीस, ठीक है। अब इस पर हमारा टारगेट होगा। फिर से, से अभी बाकी जितने सेट हैं उसमें एक नंबर दो नंबर वाले डिस्कस तो होंगे ही, साथ में जो सेट नंबर वन से उठाएँगे उसमें हम चार नंबर वाले जो क्वेश्चन हैं, ताकि देखिए चार नंबर वाले क्वेश्चन जब हम पूरा Syllabus पढ़ लेंगे तब करने में मज़ा आएगा, क्लियर है। और साथ में जो छः नंबर वाले दो क्वेश्चन आते हैं, जिसमें कि एक क्वेश्चन फिक्स है, वो आता है रचना से यानी कंस्ट्रक्शन से, वो तो हम बता देंगे, ठीक है। और बाकी एक क्वेश्चन आता है द्विघात समीकरण से, बहुत रेयर केस में चेंज हो जाता है, अदरवाइज ये लगभग लगभग सेम रहता है, ठीक है। तो आज, आज भर आखिरी लेक्चर है पार्ट सेवन का, ये पार्ट सेवन ही नहीं रहेगा, आगे आर्यभट्ट सीरीज चलेगी जिसमें कि हम चार नंबर और छः नंबर वाले प्रश्नों को भी डिस्कस करेंगे, सिर्फ एक नंबर दो नंबर वाले करने से नहीं होगा, क्लियर है। चलिए तो आज भर थोड़ा सा बर्दाश्त कर लीजिए, पार्ट सेवन है और इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। तो एक चीज़ तो समझ में आया कि हम लोग जो पढ़ रहे हैं वो हमारा जो डायरेक्शन पढ़ने का है, जो चीज़ें हम पढ़ रहे हैं वो बिल्कुल सही दिशा में है, आपके एग्जाम में आने के योग्य है। चलिए तो ज़्यादा समय न लेते हुए हम सीधे आते हैं सेट नंबर फोर का तीसरा का क। आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन ये रहा। चलिए ठीक है, क्वेश्चन आप पढ़ लीजिए, कह रहा बिना लंबी विभाजन प्रक्रिया किए दिखाइए। ये क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है। दो नंबर में देखिए, इतना क्वेश्चन करने से ये तो आइडिया लग गया कि ये वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि बिना भाग दिए बताइए कि इसका जो प्रसार करने पे यानी कि क्या है, सत्रह बटा में क्या है भाई नब्बे, ठीक है, सत्रह बटा में नब्बे शांत दशमलव है या अशांत आवर्ती दशमलव है, ठीक है। तो वही चीज़ है, बार बार हम क्या करते हैं कि कोई भी परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या की डेफिनेशन क्या है, वह हर एक संख्या जो पी बाई क्यू के रूप में लिखी जा सके, जहाँ पे पी और क्यू क्या है पूर्णांक हो, q not equal to zero, ठीक है। तो यहाँ पे तो है पी और क्यू पूर्णांक है, q not equal to zero है, इसलिए सत्रह बटा में नब्बे क्या है परिमेय संख्या है। और हर एक परिमेय संख्या का जब हम दशमलव भाग दे के दशमलव में लिखते हैं तो उसका प्रसार करने पे या तो वो शांत दशमलव होता है, यानी कि भाग देते हैं तो एक जगह जाते जाते कट जाता है या रुक जाता है, ठीक है, मोटी मोटा हम समझे, या कभी कभी रिपीट करने लगता है।
ठीक है, तो ये कैसे पता चलेगा बिना भाग दिए, तो यहाँ पे हो जाएगा क्यू, ये जो नब्बे है यानी कि जो हर होता है, अगर वो टू के पावर एम इंटू फाइव के पावर एन टाइप का लिख दिया जाए तो हम बिना भाग दिए तुरंत कहेंगे कि ये जो हमारा परिमेय संख्या है इसका प्रसार दशमलव, इसका प्रसार जब हम करेंगे तो वो शांत दशमलव होगा, यानी कि टर्मिनेटिंग होगा। तो देखिए नब्बे को हम लिख सकते हैं क्या, कैसे लिखेंगे, ये तो बताने के लिए हो गया। अट्ठारह पाँच नब्बे, बहुत बढ़िया, अट्ठारह को लिख सकते हैं दो नौ अट्ठारह फिर पाँच, ठीक है, तो टू इंटू यहाँ पे हो गया three square into five, five के पावर वन, टू के पावर वन। ये देखिए टू के पावर वन, फाइव के पावर वन तो है, लेकिन ये थ्री के पावर टू आके गड़बड़ कर दिया। किसी भी परिमेय संख्या का हर यानी कि डिनोमिनेटर सिर्फ और सिर्फ यानी कि डिनोमिनेटर टू के पावर समथिंग और फाइव के पावर समथिंग के रूप में लिखा जाए, जहाँ पे एन और एम पूर्णांक होना चाहिए, ठीक है, धनात्मक पूर्णांक। तो ये चीज़ यहाँ पे टू के पावर तो आया अच्छा, फाइव के पावर आया अच्छा, लेकिन थ्री के पावर आके गड़बड़ कर दिया, तो इसलिए इसका प्रसार जो है आप तुरंत लिखिएगा, इसका जो प्रसार है अशांत आवर्ती दशमलव है, ठीक है। देखिएगा चूंकि नब्बे टू के पावर वन इंटू थ्री के पावर टू इंटू फाइव के पावर वन है, इसलिए इसका जो प्रसार है अशांत आवर्ती दशमलव होगा, ठीक है। चलिए तीसरे का क हो गया, बहुत बढ़िया क्वेश्चन था। ये दो नंबर तो आपको फिक्स है, एग्जाम में एकदम आना ही आना है, आप देख रहे हैं ना कितना बार पूछ रहा है। तीसरे का ख देखिए, तीसरे का ख तो ये पॉलिनोमियल का क्वेश्चन है। वीडियो बच्चे पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक करिए, जो बच्चे जहाँ से देख रहे हैं, जितने भी बच्चे देख रहे हैं सभी बच्चे लाइक करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, सभी फटाफट लाइक करिए, लाइक करिए भाई। कल से Syllabus शुरू हो जाएगा, वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल हम कल से पढ़ाएंगे। हम पहले कल एक बार रिमाइंड करा देंगे, उसके बाद सवालों को हल करेंगे, ठीक है। और अब Syllabus पूरा ख़त्म करके सात आठ दिन लगेगा, कोई ज़्यादा इशू नहीं है। अगर हम, ठीक है, बहुत बच्चों का बोल, बोलना है कि तीस अक्टूबर को बोले थे, हाँ हम बोले थे ज़रूर, हमको याद है। अगर पाँच छः दिन उसमें आगे चला जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हम इधर ये सारी चीज़ें शुरू करने, करने लग गए थे, ठीक है। तो इसमें बहुत ज़्यादा इशू नहीं है, पाँच छः दिन उधर हो सकता है। चलिए यहाँ पे तीसरे का जो ग क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तीसरे का ग, ये क्वेश्चन तीसरे का ग आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, इसे पढ़िए और बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बार ट्राई करिए, हम ऑडियो वीडियो देख लेते हैं, ठीक है। बहुत बढ़िया। आज भर, आज भर थोड़ा सा वो कर लीजिए, हमको पता है कि कोई चीज़ लगातार चलती है तो आप लोग बोर हो जाते हैं, तो थोड़ा चेंज करके चलते रहना चाहिए। Syllabus, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, रिवीजन, रिवीजन तो हम कराएंगे ही भैया, बिना रिवीजन का कुछ नहीं होगा। कह रहा है कि वह अनुपात ज्ञात कीजिए जिसमें बिंदु, क्वेश्चन पढ़िए वहाँ पे, जिसमें बिंदु ए और बी को मिलाने वाली रेखाखंड को वाई अक्ष विभाजित करता है, इस विभाजन बिंदु के निर्देशांक भी ज्ञात कीजिए। हम्म, इस विभाजन बिंदु के निशांक भी ज्ञात कीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भैया। देखिएगा यहाँ पे ये जो चीज़ है, क्वेश्चन देखिएगा, इसको सॉल्व करना पड़ेगा। ये निर्देशांक ज्यामिति का क्वेश्चन है, आपके एक्सरसाइज का क्वेश्चन है और ये हम कराए हुए हैं निर्देशांक ज्यामिति जब पढ़ा रहे थे। ये हमारा ओरिजिन हो गया, ठीक है। ओरिजिन का निशान क्या होता है, जीरो कामा जीरो। तो कह रहा है कि वाई एक्सिस एक बिंदु है ए यहाँ पे, जिसका कोऑर्डिनेट क्या है, देख आपको ये सब नहीं करना है, एग्जैक्ट कोऑर्डिनेट नहीं बनाना, बस ऐसे बना लीजिए five comma minus six. Suppose करिए एक बिंदु यहाँ पे बी है, ठीक है, जिसका कोऑर्डिनेट क्या है, सपोज करिए, सपोज नहीं करना दिया है minus one comma minus four. हालांकि एग्जैक्ट एग्जैक्ट बी पॉइंट होगा थर्ड क्वाड्रेंट में और ये पॉइंट होगा फोर्थ क्वाड्रेंट में, ठीक है। तो अभी आपको समझाने के लिए इस तरह से किया जा रहा है, यहाँ पे एक बिंदु बी है, ठीक है, इसको जब हम <coughs> मिला रहे हैं तो ये जो एक रेखाखंड तैयार हो रही है, यह रेखाखंड वाई एक्सिस से होके जा रही है, ठीक है। और वाई एक्सिस पे होके जा रही है तो इसी का बताना है कि ये जो पॉइंट पी है, ये पॉइंट पी ये रेखाखंड ए बी को किस रेशियो में बांट रहा है, तो हमको साथ में रेशियो में बताना है और ये भी कोऑर्डिनेट बताना है। तो देखिए वाई एक्सिस पे अगर कोई पॉइंट होगा, कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका कोऑर्डिनेट हमेशा जीरो कामा वाई होता है। अगर वाई एक्सिस पे आप चाहे पॉजिटिव वाई एक्सिस पे चलिए, क्लियर है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चाहे निगेटिव एक्सिस पे चलिए, हमेशा जो एक्स कोऑर्डिनेट है जीरो होगा। कब, किस पर, वाई एक्सिस पे, चाहे ऊपर चाहे निगेटिव नीचे, ठीक है। अगर आप एक्स एक्सिस पे चलते हैं तो एक्स एक्सिस पे चाहे पॉजिटिव एक्सिस चाहे निगेटिव एक्सिस, हमेशा वाई कोऑर्डिनेट जीरो होता है। क्लियर है, एक चीज़ तो समझ में आ गया, बहुत बढ़िया। तो हमें ये रेशियो बताना है, तो हम मान लेते हैं ये lambda comma one, M is to N नहीं मानेंगे, यानी कि ये जो ए पी है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है, ये जो ए पी है, A P by P B का जो रेशियो है वो हम मान लेते हैं लेमडा बाई वन। यहीं अगर हम लेमडा निकाल दें तो हमारा क्या हो जाएगा, ये जो पॉइंट पी है हमें पता चल जाएगा किस रेशियो में विभाजित कर रहा है। क्लियर है, बहुत बढ़िया। तो इसमें कैसे निकलेगा ये, तो हम बताते हैं अभी। चलिए ये तो क्वेश्चन था समझाने के लिए। अब देखिए ये, ये हमारा m की तरह काम करेगा और ये हमारा n की तरह, ठीक है। इस क्वेश्चन को समझ लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको आप मेंशन कर लीजिए x one comma x one comma y one, ठीक है। इसको आप मेंशन कर लीजिए x two comma y two, ठीक है। और ये जो बिंदु हो जाएगा, लिटरली जो देखा जाता है फार्मूला एक्स कॉमा वाई हो जाता है, ठीक है। तो ये जब दो बिंदु दिए हों और दो बिंदु को मिलाने से एक रेखाखंड बनती है, रेखाखंड को एक बिंदु P जो है m is to N ratio में विभाजित करता है, तो इसका कोऑर्डिनेट का जो फार्मूला होता है, एक्स कोऑर्डिनेट क्या होता है, m x two N x one, याद आ रहा है कुछ, अपान में एम प्लस एन, ठीक है। एक्स कोऑर्डिनेट की बात हो रही है। देखिए यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट ऑलरेडी हमारा जीरो है, एम, एम की वैल्यू लेमडा है, एक्स टू क्या है, माइनस वन है, ठीक है, एन की वैल्यू क्या है, वन है। इसलिए हम बार बार बोलते हैं कि X one Y one X two Y two mention कर लीजिए। हाँ, एक्स वन <coughs> एक्स वन की वैल्यू क्या है, फाइव है, बहुत बढ़िया। एम प्लस क्या है, यानी कि लेमडा प्लस वन, तो लेमडा प्लस वन हो जाएगा, एम की वैल्यू लेमडा है और एन की वैल्यू लेमडा प्लस वन इसमें मल्टीप्लाई होगा, ये जीरो हो जाएगा, यहाँ से हो गया लेमडा अब प्लस फाइव, माइनस लेमडा को इधर ला देंगे तो लेमडा is equal to क्या हो गया, फाइव, ठीक है। ये जो हमारा answer lambda is equal to five नहीं है, हमारा जो अनुपात था A P by P B क्या था, लेमडा बाई वन का था, तो लेमडा हमारा कितना आ गया है, फाइव बाई वन, ठीक है। तो ये हमारा हो गया फाइव इज टू एन का, यानी कि एम इज टू एन जो है वो क्या हो गया, फाइव इज टू वन का रेशियो, ठीक है। और यही नहीं, इस क्वेश्चन बताना है, क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी कर दिया है, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तीसरे का ग देखिए, इसका हम आंसर देख लेते हैं, सही है ना। तीसरे का कहाँ गया भाई, ग, तीसरे का ग, हाँ फाइव है, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो इसमें यह भी बताना है, इस विभाजन बिंदु की निशांक बताइए, यानी कि इसका क्वाड्रेंट भी बताना है। यहाँ पे ज़ीरो तो होगा ही, लेकिन ये वाई क्या होगा, ये रेशियो पता चल गया, A P by P B का रेशियो पता चल गया फाइव इज टू वन, बहुत बढ़िया। अब इसका क्वाड्रेंट, इसका वाई क्वाड्रेंट का जो फार्मूला होगा, वाई इक्वल टू क्या होगा, लेमडा की वैल्यू फाइव, ठीक है, फाइव इंटू, पहले फार्मूला लिख देते हैं यहाँ पे, एम इंटू वाई टू, ठीक है, N into Y one upon में एम प्लस एन। क्वेश्चन करने का तात्पर्य सिर्फ ये नहीं है कि हमारा ये हम 2019 के ये हम माहौल क्रिएट करें ताकि आपको चीज़ें रिमाइंड हो और आगे जब क्वेश्चन आ जाए तो उसको आप कर ले जाएं, ठीक है। चलिए, तो वाई कोऑर्डिनेट तो हमें बताना है, बताना है। एम हमारा क्या है, लेमडा, और लेमडा की वैल्यू ऑलरेडी हम क्या निकाल लेते हैं, फाइव। चलिए, तो ये हो गया फाइव। वाई टू की वैल्यू क्या है भाई, माइनस फोर, एन की वैल्यू वन है, वाई वन की वैल्यू क्या है, minus six, M plus M के जगह लेमडा है, लेमडा की वैल्यू फाइव, ये चीज़ वाई हमारा निकल जाएगा, ये पाँच को बीस हो जाएगा, ठीक है, माइनस छः, ये छः हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा छब्बीस बटा में छः, ठीक है। अगर ये देखा जाए तो माइनस तेरह बटा में दो हो जाएगा, दो तिहाई छः, दो से कटेगा ना, तो माइनस तेरह बटा में तीन। इसका जो कोऑर्डिनेट है वो ज़ीरो कॉमा माइनस तेरह बटा में तीन हो जाएगा, ज़ीरो कॉमा माइनस तेरह बटा में तीन। ये तीसरे का ग, ठीक है, तीसरे का ग आप देख लीजिए, तीसरे क ख ग कहाँ गया भाई, ठीक है, ये बिल्कुल सही है, कोई इश्यू नहीं है, कभी-कभी आंसर भी गलत दे देता है। चलिए, तो ये रहा बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, इस पूरे एक्सरसाइज का, इस पूरे शेड का सबसे अच्छा क्वेश्चन है। इससे क्या सीखने को मिला बताइए सभी लोग कि आप जब भी वाई एक्सिस पे, वाई एक्सिस पर होते हैं तो उसका एक्स कोऑर्डिनेट हमेशा ज़ीरो होता है, और जब भी रेशियो आपको मानना हो तो आप एम इस टू एन नहीं मानेंगे, लेमडा इस टू वन मानेंगे। एक हिस्सा लेमडा ले लीजिएगा, दूसरा आप वन ले लीजिएगा। सेट नंबर फोर का दो नंबर के क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिखाया जाए। यहाँ पे जो तीसरे का घ है, देखिए तीसरे का घ, तो ये तो मान लीजिए इससे है, सरफेस एरिया जो हम चैप्टर पढ़ाएंगे आखिरी वाला चैप्टर, उससे रिलेटेड है, ठीक है। एक चीज़ हम बता दें कि जो, अ, सांख्यिकी का है, यानी कि मीन मीडियन मोड का क्वेश्चन एक नंबर दो नंबर में नहीं पूछा जाता है, वो सीधे कभी-कभी सीधे चार नंबर में या छः नंबर में पूछा जाता है। कहीं पे भी कहीं क्वेश्चन नहीं दिखा होगा एक नंबर दो नंबर में। एक चीज़ दिमाग में बैठा लीजिए, कंस्ट्रक्शन का भी क्वेश्चन कहीं एक नंबर दो नंबर में नहीं दिखा, वो बड़े नंबर में आते हैं। क्लियर है? तो एक नंबर, चलिए चौथे का क दी, तीसरे का जो घ है ये तो हमारा आयतन वाला है तो पढ़ाना है। चौथे का क, ठीक है, चौथे का यहाँ पे क देखिए अंडर रूट थ्री, ये देखिए कितना क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अंडर रूट थ्री जो है अपरिमेय संख्या है, ये तो रट ही लीजिएगा, ठीक है। अपरिमेय संख्या ये प्रूफ करना है, तो कैसे प्रूफ करते हैं इसको, कैसे कुछ शुरुआत कैसे कर, करते हैं कि हम लोग मान लेते हैं कि माना अंडर रूट थ्री जो है अपरिमेय संख्या नहीं है, माना अंडर रूट थ्री क्या है, एक परिमेय संख्या है। तो अंडर रूट थ्री अगर परिमेय संख्या है तो इसे कैसे लिखा जाएगा, ए बाई बी के रूप में, ठीक है। तो under root three equal to B equal to यहाँ पे ए, जहाँ पे ए और बी क्या है, सहअभाज्य संख्याएं होंगी, यानी ए और बी में कोई क्या है, वन के अलावा कोई कॉमन फैक्टर नहीं होगा, उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं होगा। इसको स्क्वायर कर देते हैं तो यहाँ पे हो जाता है three B square equal to A square, ठीक है। ए स्क्वायर को हम लिख देते हैं थ्री इंटू बी स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से हम कहते हैं कि A square is divisible, A square विभाजित होगा तीन से, ठीक है। तो ए भी विभाजित हो जाएगा तीन से, कैसे, तो सारी चीज़ें, उम, याद है ना, जाके देखिएगा, बहुत अच्छे से पढ़ाए हुए हैं। तो लेक्चर वास्तविक संख्याओं का भी लेक्चर आपको पढ़ा हुआ है यूट्यूब पे, प्लेलिस्ट में आप जाके चैप्टर वाइज देख सकते हैं या SHUBHAM CLASSES ऐप इंस्टॉल कर लेंगे, वहाँ से भी आपको मिलेगा, ठीक है। ये चीज़ थोड़ा सा रटना भी है इसमें, इस, इसके प्रूफ में थोड़ा रटना है, ठीक है। जहाँ भैया रटने की बात है हम रटने के लिए बोल देंगे, जहाँ पे समझने की बात है हम समझाते ही हैं, दोनों का मिक्सअप होना चाहिए।
चौथे का जो ख है, इस समांतर श्रेणी का क्वेश्चन, इसको हटाइए। चौथे का ख समांतर श्रेणी हट गया है। हाँ, चौथे का ग बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, चौथे का ग, ये क्वेश्चन आप ये चीज़ समझ लीजिए, एक नंबर दो नंबर वाले क्वेश्चन हर चैप्टर से नहीं पूछे जाते हैं, कुछ सिलेक्टेड से ही है। क्लियर है? ये बात तो आपको समझ में आ गई होगी, बहुत बढ़िया। कह रहा है के के किस मान के लिए, यहाँ पर देखिएगा के क्या है, कोऑर्डिनेट देखिए के कॉमा माइनस वन, ठीक है, यहाँ पे है भैया टू कॉमा वन। क्वेश्चन देखिए आप वहाँ पे देखिए, मेरे तरफ नहीं, फोर कॉमा फाइव, ये हमारे पॉइंट हैं। हमें दिखाना है कि के के किस वैल्यू के लिए ये तीनों पॉइंट क्या हैं, संरेख हो जाएंगे, कोलिनियर हो जाएंगे। कोलिनियर मतलब एक सीधी रेखा में और एक सीधी रेखा में अगर पॉइंट होते हैं मेरे प्यारे बच्चों, तो तीनों पॉइंट से जो हमारा बनता है त्रिभुज, उसका क्षेत्रफल क्या होता है, ज़ीरो होता है। कुछ याद आ रहा है? बहुत बढ़िया। चौक बदल लेते हैं, उसके बाद जो है आगे हम चीज़ों को डिस्कस करते हैं। मज़ा आ रहा है? बहुत बढ़िया। देखिए ये पॉइंट मान लीजिए ए है, ये पॉइंट बी है और ये पॉइंट सी है। हमें दिखाना है कि ये तीनों पॉइंट जो है कोलिनियर होंगे, लेकिन के के किस मान के लिए। तो हम क्या करेंगे, इसको मेंशन कर लेंगे क्या, X one comma Y one, ये बहुत ज़रूरी है, ये X two comma Y two और इसको मेंशन कर लेंगे X three comma Y three. अगर ये तीनों पॉइंट कोलिनियर होते हैं, कोलिनियर मान के चलेंगे, तब जाके के का मान क्या निकल के आएगा, निकल के आएगा, ठीक है। त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, ज़ीरो। कब, यदि तीनों पॉइंट, यदि ए बी सी क्या हो, संरेख हों, एक ही रेखा में होंगे, कोलिनियर होंगे इंग्लिश में उसको, ठीक है। तो इसे लिख लीजिएगा, बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। इसको देखिएगा, त्रिभुज का क्षेत्रफल फार्मूला क्या होता है, one by two X one Y two minus Y three, कोई दिक्कत। एक्स वन के बाद क्या आता है, एक्स टू, वाई टू के बाद क्या आता है, वाई थ्री, फार्मूला बताया गया है। यहाँ पे हो जाएगा X three Y one minus Y two, clear है। इसकल टू यहाँ पे कर देंगे ज़ीरो, कोलिनियर टू को उधर मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो हो जाएगा। अब सब कुछ रखिए, एक्स गलती नहीं होनी चाहिए। एक्स वन क्या है हमारा, K, Y two minus Y three, Y two minus Y three यानी कि वन माइनस फाइव, ठीक है, ये कभी गलत नहीं होना चाहिए, ध्यान से। एक्स टू की वैल्यू क्या है, two, Y three minus Y one, Y three minus Y one, five minus minus one क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। एक्स थ्री क्या है भाई, फोर, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Y one minus Y two, Y one minus Y two minus one minus one equal to यहाँ पे क्या कर देंगे, ज़ीरो। क्लियर है। तो ये हो जाएगा माइनस फोर के, ये हो जाएगा छः दूना के बारह, और ये हो जाएगा माइनस टू, चार दूना के आठ इक्वल टू ज़ीरो। तो क्या हो जाएगा, बारह में से बारह में से आठ घटा पाएंगे, चार होगा, ये हो जाएगा four K plus four equal to zero, ठीक है। तो minus four K equal to minus four, minus minus cut जाएगा, के की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन।
तो भैया जब के की वैल्यू यहाँ पे वन होगा तब जाके जो है ये तीनों पॉइंट क्या होंगे, संरेख होंगे, क्योंकि हमने संरेख की कंडीशन ही ले लिया है। यहाँ पे यदि ए बी एवं सी क्या है, संरेख होंगे, तो संरेख की कंडीशन हम ले लिए हैं, ठीक है। अगर तीन बिंदु संरेख होते हैं तो उनके, उनसे बने हुए त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है हमेशा ज़ीरो होता है। ये किस चैप्टर का क्वेश्चन है, निर्देशांक ज्यामिति का है। तो देखिए एक चीज़ तो समझ में आ गया होगा कि निर्देशांक ज्यामिति से एक नंबर दो नंबर वाले क्वेश्चन ज़्यादा बन रहे हैं। बहुत ज़्यादा सीरियस हम होके पढ़ा रहे हैं ना, थोड़ा सा हमें, ठीक है, चलिए बहुत अच्छा। अब बहुत बच्चों का थोड़ा सा हम समझ गए हैं कि व्यू कम हो रहा है, बच्चे बोर हो गए हैं, थोड़ा मसाला चाहिए बीच बीच में, थोड़ा चेंज करते रहना चाहिए, ठीक है। एक ही चीज़, अगर आदमी का ऐसा बिहेवियर ही है, ऐसा व्यवहार होता है कि एक ही चीज़ को अगर बार बार करे तो वो चाहे जितना भी इंटरेस्टिंग चीज़ क्यों ना हो, उससे बोर हो जाता है, परेशान हो जाता है, चाहता है कि बदल बदल के चीज़ें मिले। जैसे खाने की बात हम करें तो खाने में तो एक ही चीज़ अगर सुबह शाम सुबह शाम हर दिन मिले तो बोर हो जाते हैं, इसलिए तो बदल बदल के खाने बनते हैं, ठीक है। अगर बहुत लोग को पनीर अगर डेली खिला दिया जाए तो वो पनीर से नफरत करने लगेंगे। कितने लोग को पनीर पसंद है बताइए, कमेंट करके बताइए किसको क्या पसंद है, और अपने ज़िले की सबसे तगड़ी वाली जो रेसिपी है बताइए फटाफट कमेंट करके। देखें भाई, हमको, हमको भी पता चले हमारे बच्चे क्या पसंद करते हैं खाने में। चौथे का ग देखिए फटाफट बताइए देखें, ठीक है। आज <clears throat> जितने बच्चे जहाँ से देख रहे हैं ज़रा बताइए, सभी बच्चों का हम कमेंट लेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, किसको क्या पसंद है देखते हैं, थोड़ा सा एक अनुमान लगाते हैं, ठीक है। कि चलिए चौथे का ग कमेंट करके जरूर बताइएगा किसको क्या पसंद है। चौथे का खाने में, चौथे का घ, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये, दो नंबर का आपके एग्जाम में बहुत मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है। देखिए cosec A equal to two, cosec A equal to two यहाँ पे आपके दिया हुआ है, यहाँ पे कोसेक ए इक्वल टू यहाँ पे हो गया टू, तो हमें बताना है वन अपान में टेन ए। ध्यान दीजिए क्वेश्चन वहाँ पे दिख रहा है, वन अपान में tan A plus one upon में वन प्लस कॉस ए की वैल्यू बतानी है, इसका मान क्या होगा, क्वेश्चन मार्क, ठीक है। तो बहुत आसान है ये, एक cosec A equal to two दे दिया है, ठीक है। तो यहाँ से पहले बात कि कोसेक ए थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है तो इसको लिख दीजिए साइन ए, तो साइन ए को करते हैं तो ये अगर ये वैल्यू पलट जाएगी, ठीक है। Cosec A equal to two है तो sine A equal to one by two हो जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो साइन ए होता है कोसेक ए का वन बाई मतलब होता है, या साइन कह सकते हैं कोसेक ए का वन, ठीक है, वन बाई टू। तो यहाँ पे कहीं भी, भी साइन नहीं दिख रहा है। सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, एक त्रिभुज बनाना पड़ेगा, ठीक है, एक त्रिभुज बनाना पड़ेगा जहाँ पे इसको ए मेंशन करेंगे, आ, देखिए ये ए बी और सी, तो साइन ए लंब बटा में क्या है, लंब बटा में क्या हो जाता है कर्ण, यहाँ पे इसको मान लीजिए एक्स, ये निकालना पड़ेगा। तो आप जब इसको निकालेंगे पाइथागोरस थ्योरम से, दो दूना के चार एक घटा देंगे, दो दूना के चार ये अंडर रूट थ्री आ जाएगा, ये वाली लंबाई, ठीक है, क्लियर है। साइन थीटा बराबर लंब बटा में क्या होता है कर्ण, लंब हो गया वन, कर्ण यहाँ पे टू हो जाएगा। हालांकि इसमें वन इंटू के लेना चाहिए, टू इंटू के, उससे बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है नहीं, ठीक है। तो साइन ए की वैल्यू आ गई, तो यहाँ से टेन ए की वैल्यू क्या होगी, टेन ए की वैल्यू यहाँ से देखिए, टेन उसी ट्रेंगल से निकालिए, टेन थीटा बराबर क्या होता है लंब बटा में आधार, यानी कि one by under root three, ठीक है। ये टेन ए की वैल्यू यहाँ पर रखा जाएगा, कोई दिक्कत। चलिए उसी ट्रेंगल से कॉस ए की वैल्यू निकालिए, कॉस ए कॉस थीटा बराबर आधार बटा में कर्ण, यानी कि under root three by two. ये ये लेंथ निकालना बहुत ज़रूरी था, आधार बटा में कर्ण। क्या होता है, कोण के सामने की जो भुजा हो, भुजा होती है लंब, ठीक है, और 90 डिग्री के सामने की भुजा हमेशा कर्ण, कर्ण कभी नहीं बदलता, और जो बचा है क्या हो जाता है आधार। ये चीज़ आपको समझना है, क्लियर है। एक त्रिकोणमिति आइडेंटिटी दिया रहता है तो उससे बाकी सब कुछ निकल जाता है। कोसेक ए था, हमने यहाँ से साइन ए लिया, एक ट्रायंगल बनाया और वहाँ से बाकी सारी चीज़ें निकल के आ गई। तो टेन ए की value one by under root three है, तो वन बाई देखिए वन बाई टेन ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, अंडर रूट थ्री हो जाएगी। पलट दीजिए इसको, तो यहाँ तो हो गया अंडर रूट थ्री, यहाँ पर रखिए वन अपान में वन प्लस कॉस ए, यहाँ पे हो जाएगा under root three by two. दो नंबर का क्वेश्चन है तो बहुत ज़्यादा लिखने की आवश्यकता नहीं है, मतलब जहाँ पे ज़रूरत हो। चलिए ये हो जाएगा अंडर रूट थ्री, ये हो जाएगा टू, फिर ऊपर टू चला जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा two plus under root three, ठीक है। ये चीज़ हो गया, आ, हो गया ना ये। आप चाहें आंसर यहाँ पर भी कर सकते हैं या इसका परमीकरण भी कर सकते हैं। देखिएगा आंसर मिटा दें इसको, नोट डाउन कर लीजिएगा। कल से हम Syllabus शुरू करेंगे, पाँच छः दिन जो भी चले वो हम जल्दी से कवर करके उसके बाद हम क्या करेंगे, चार नंबर के सवालों को डिस्कस करेंगे, ठीक है। इसकी वैल्यू निकाल लीजिए अंडर रूट थ्री, यहाँ पे टू है, two plus under root three यहाँ पे हो जाएगा two minus under root three, ठीक है, two minus under root three. परिमेयकरण कर दिए, इसकी वैल्यू निकालिए अंडर रूट थ्री, यहाँ पे हो जाएगा four, two minus under root three, A plus B A minus B, तो टू ये क्या हो जाएगा, A square minus B square, A square बोले तो टू का स्क्वायर, टू स्क्वायर बोले तो फोर, अंडर रूट थ्री का स्क्वायर होगा थ्री हो जाएगा, फोर माइनस थ्री घटा पाएंगे अपने जीवन काल में, वन हो जाएगा, वन से भाग देंगे कोई मतलब नहीं रह जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हो जाएगा under root three plus four minus two under root three, ये घटा पाएंगे, वन अंडर रूट थ्री है, ये माइनस टू है, तो ये कितना हो जाएगा four minus under root three, ये आपका आंसर है, ठीक है। तो ये थोड़ा अटपटा सा आंसर लग रहा था, लेकिन ये क्या है, उसका सिंपलेस्ट फॉर्म है। तो ये रहे हमारे सेट नंबर फोर के पाँच छः क्वेश्चन जो कि आठ दो नंबर के हैं। देखिए दो नंबर वाले अब तो हम टैकल कर लेंगे, हम बता देंगे कि दो नंबर वाले किस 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 चैप्टर से आते हैं, किस किस चैप्टर से नहीं, ठीक है। और आपको जब एक क्वेश्चन लगा रहे हैं तो आपको आइडिया भी लग गया होगा कि कहाँ से, रचना से एकदम नहीं आ रहा है, ठीक है, रचना से एकदम नहीं आ रहा है, और मीन मीडियन मोड जो आखिरी चैप्टर पढ़ा रहे हैं उससे बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, और किस चैप्टर से नहीं आ रहा है, ऊंचाई एवं दूरी से बिल्कुल नहीं आ रहा है, ठीक है। वो सब बड़े क्वेश्चन में आते हैं। तो हम आ, कल जब डिस्कस करेंगे, आ, पहले बात तो Syllabus ख़त्म करें, चैप्टर नंबर ट्वेल्व, ठीक है, वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल दिमाग एक बार रिमाइंड करा देते हैं। हम लोग डिस्कस जो कर रहे थे त्रिज्यखंड और वृत्तखंड का क्षेत्रफल, ये कोण थीटा हो, इसका पूरा क्षेत्रफल का फार्मूला क्या था, थीटा पान में ये जो एरिया था थीटा पान में 360 degree into pi R square, ठीक है। अगर इसकी रेडियस are होती, इस वृत्त की अगर त्रिज्या आर है, इस त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल हम लोग जो क्या कर रहे थे थीटा पान में 360 degree, 360 degree into pi R square. इसी चीज़ें पहले हम कल रिवाइज करा देंगे, दो मिनट लगेगा। उसके बाद सीधे हम क्या करेंगे, एक्सरसाइज 8.2 में आएंगे। 8.1 हम पढ़ा चुके हैं, इतना तो हमको याद है। 8.2 नहीं जी, ट्वेल्व पॉइंट, 12.2 में, क्लियर है। तो मेरे प्यारे बच्चों, अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, सभी लोग लाइक करिए, रिक्वेस्ट है आपसे, अच्छा लगता है कमेंट करिए, कमेंट आप करिए कि आपको खाने में क्या पसंद है सबसे ज़्यादा, और क्या आप अपने घर वालों से, यानी खास कर कह सकते हैं मम्मी से आप ज़िद करते हैं कि मम्मी मेरा फेवरेट वाला खाना बनाइए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होनी चाहिए, क्यों नहीं हो, अपने मम्मी से पापा से नहीं कहेंगे तो किससे कहेंगे, ठीक है। उनका भी दायित्व तो होता है कि अपने बच्चों के लिए, हर माँ बाप का एक कर्तव्य होता है कि अपने बच्चों के लिए हम करें। तो जो भी आदमी करता है अपने बच्चों के लिए ही तो करता है, ठीक है, तो अपने परिवार के लिए करता है। तो यहाँ पे कल हम डिस्कस करेंगे वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल। आज आर्यभट्ट सीरीज पार्ट सेवन जो है हम यहाँ पे अभी फ़िलहाल रोकते हैं। नेक्स्ट जो हमारा जैसे Syllabus खत्म होगा वैसे उसमें चार नंबर और छः नंबर की सीरीज चलेगी। 2019-2020 के पेपर, साथ में मॉडल पेपर, साथ में एग्जाम्पल, रिवीजन, फाइनल शॉर्ट, सब कुछ चलेगा। बहुत मज़ा आने वाला है तीन चार महीने, और हम पूरा का पूरा Syllabus जो है आपको तीन से चार बार या पाँच बार रिवीजन करा देंगे, ठीक है। तो कल मिलते हैं एक शानदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।